सब्सक्राइब करें सुपर टेलर चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँच सके।
हेलो दोस्तों, सुपर टेलर चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं स्कूल ड्रेस की पेंट की कटिंग किस तरह से की जाती है। तो देखिए दोस्तों, मेजरमेंट आपके सामने है, तो हम इसे मेजरमेंट देखकर इसे समझ लेते हैं। आ, सबसे पहले लेंथ का मेजरमेंट है दोस्तों चौंतीस इंच, उसके बाद वेस्ट का मेजरमेंट चौबीस इंच, हिप का मेजरमेंट उनतीस इंच, थाई का मेजरमेंट बीस इंच और बॉटम का मेजरमेंट है साढ़े बारह इंच। तो दोस्तों इस मेजरमेंट की पेंट की कटिंग करने के लिए यहाँ पर हमने एक मीटर कपड़ा लिया है, जिसकी मदद से हम आपको बहुत ही आसान तरीके से पेंट की कटिंग करना आज के वीडियो में सिखाने वाले हैं। तो आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको कटिंग से रिलेटेड कोई डाउट ना रहे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कपड़े को उल्टा करते हुए इस तरह से डबल करते हुए जमा लेना। आप देख रहे हैं दोस्तों हमने कपड़े को उल्टा कर लिया है और उल्टा करने के बाद इस तरह से डबल करते हुए हमने कोर से कोर मिलाते हुए कपड़े को जमा रहे हैं। दोस्तों कपड़ा जमा लेने के बाद हम यहीं से आपको फ्रंट की मार्किंग किस तरह से की जाती है बहुत ही आसान तरीके से समझाने वाले हैं, तो आप हमारे वीडियो पर बने रहें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने कोर से कोर मिलाते हुए कपड़े को जमा लिया और उल्टा करते हुए इसे रख लिया। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पर मोरी के लिए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर करीब पाव इंच कपड़ा छोड़ते हुए मोरी के लिए मार्किंग कर लें। ऐसा करने से दोस्तों जो भी रेशेदार कपड़ा है वो कटिंग होने के बाद हट जाएगा। अब आपको मोरी को फोल्ड करने के लिए नीचे से ढाई इंच मार्जिन लेते हुए मार्किंग करेंगे हम। दोस्तों कभी बच्चे की लेंथ बढ़ जाए तो हम इसे खोलकर पेंट की लेंथ को बढ़ा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने ढाई इंच बॉटम को फोल्ड करने के लिए मार्किंग कर ली है। तो दोस्तों इस मार्किंग को करने के बाद हम यहाँ पर मोरी के लिए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों कोर के पास से आप एक मार्किंग कर ले और 10 इंच यहाँ पर आप एक रफ मार्किंग कर ले। बड़ी पेंट की मार्किंग करते हैं आप तो यहाँ पर साढ़े दस या फिर ग्यारह इंच हम लेते हैं, जिस तरह से हमने आपको पहले वीडियो में बताया। आप इस तरह दस इंच का हाफ कर ले जो आ जाएगा पाँच इंच, जो हमारी पेंट की सेंटर मार्किंग के लिए मार्किंग होगी। दोस्तों मोरी का मेजरमेंट साढ़े बारह था, जिसका हाफ करने पर आ जाएगा सवा छः इंच। तो आप इस तरह से रखें कि सवा छः इंच का हाफ जो होता है तीन इंच और एक सूत, वो सेंटर मार्किंग पर आ जाए और इस तरह से आप यहाँ पर सवा छः इंच पर मोरी के लिए मार्किंग कर लें। तो दोस्तों बहुत ही आसान है, सेंटर मार्किंग आप कर ले। उसके बाद आपको जितनी मोरी रखना है आधा आधा हिस्सा आप दोनों तरफ मार्किंग कर ले। इस तरह से हमारी मोरी की जो मार्किंग है कंप्लीट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है दोस्तों, पेंट की लंबाई के लिए मार्किंग करना है। तो लंबाई का मेजरमेंट आपने नोट किया होगा, देखिए चौंतीस इंच है तो आधा इंच हम बढ़ा लेंगे जो हमारी सिलाई मार्जिन के लिए जाएगा। तो साढ़े चौंतीस इंच पर आप इंच टेप को इस तरह से रखें और सवा एक इंच कम करते हुए आप मार्किंग कर लें। दोस्तों सवा एक इंच हम कम इसलिए कर रहे हैं ताकि हम जब बेल्ट फिट करेंगे तो हमारी पेंट की लंबाई कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर अब हमें लटक के लिए मार्किंग करना है। तो लटक की जो मार्किंग की जाती है दोस्तों हिप के मेजरमेंट के हिसाब से की जाती है। अब आप समझ सकते हैं कि जो बच्चे की हिप होती है वो काफ़ी कम होती है। तो बच्चे का अगर मेजरमेंट आप देखें उनतीस इंच के हिसाब से अगर आप चार हिस्से करें तो आपका आ जाएगा सवा सात इंच।
सवा सात इंच अगर आप मार्किंग करेंगे तो वो काफ़ी कम हो जाएगी। अगर आप साढ़े सात भी करते हैं तो हम आपको बता दें कि अगर आप साढ़े सात इंच पे यहाँ पर आप मार्किंग करते हैं हिप की तो आपकी जो बेल्ट फिट होने के बाद जो एक्चुअल मार्किंग होगी दोस्तों, वो करीब आपकी पौने नौ इंच हो जाएगी। देखिए हम आपको बताते हैं, अगर आपने यहाँ पर साढ़े सात इंच पे हिप के लिए मार्किंग करी तो बेल्ट फिट होने के बाद आपकी जो मार्किंग होगी करीब पौने नौ इंच की हो जाएगी, जो इस मेज़रमेंट के लिए दोस्तों काफ़ी नहीं हो। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आप आधा इंच हिप को और बढ़ा लें। हम आपको इसलिए ये बता रहे हैं कि आप हिप के हिसाब से हर बार पेंट की कटिंग नहीं कर सकते, इसलिए आपको थोड़ा सा मैनेजमेंट भी करना पड़ेगा कि आप किस कस्टमर के हिसाब से आपको हिप कितनी रखना है, उसकी हेल्थ के हिसाब से भी आपको लटक की मार्किंग करना पड़ती है। तो आप यहाँ पर क्या करें दोस्तों, आधा इंच और बढ़ा लें और आठ इंच पे मार्किंग कर लें, ताकि जब आप फिट करें बेल्ट तो आपकी जो लटक की प्रॉपर मार्किंग हो वो साढ़े नौ इंच पे हो। तो देखिए यहाँ पर हम हिप के हिसाब से मार्किंग नहीं कर रहे हैं, हमने यहाँ पर पेंट की जो लटक की मार्किंग की है दोस्तों साढ़े नौ इंच पे की है। अगर हम साढ़े नौ इंच हिप की मार्किंग रखते हैं लटक की मार्किंग, तो आपकी जो कस्टमर की जो पेंट होगी वो प्रॉपर तरीके से आपकी फिटिंग होगी। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से लटक के लिए मार्किंग आपको करना बताया कि हिप के हिसाब से हमें हर बार फॉर्मूला नहीं लेना है, आपको कम ज़्यादा भी करना पड़ेगा। कस्टमर के हिसाब से हमें यहाँ पर फॉर्मूले को चेंज करना पड़ता है। इसके बाद जो लटक की मार्किंग की है दोस्तों, उसमें आप क्या कर रहे हैं, नीचे से आप लटक के लेके मोरी तक की डिस्टेंस माप ले, पच्चीस इंच आ रहा है, जिसका आधा करने पर आ जाएगा साढ़े बारह इंच। और यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, चार इंच ही कम करना है, साढ़े चार इंच कम करना है। हर पेड़ में हम पाँच इंच कम करते हैं, तो यहाँ पर हमें साढ़े चार इंच कम करके घुटने के लिए मार्किंग करना है। हम आपको एक बार और बता देते हैं, साढ़े चौंतीस इंच पे आपने यहाँ पर लंबाई के लिए मार्किंग की थी, जिसमें से सवा एक इंच कम कर कर आप लंबाई के लिए मार्किंग कर ले। साढ़े नौ इंच यहाँ पर हमने पेंट की लटक के लिए मार्किंग की है। यहाँ से आपका आ रहा था पच्चीस इंच, जिसका हाफ करने पर आ रहा था साढ़े बारह इंच, और साढ़े चार इंच कम करने पर आ जाएगा आठ इंच। तो इस तरह से यहाँ पर हमने घुटने के लिए मार्किंग कर ली है। आई थिंक दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अब आप इन सभी मार्किंगों को सीधे स्केल की मदद से कपड़े पे कर ले, ताकि हम जब पेंट में शेप दे तो हमें ये मार्किंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने इन सभी मार्किंगों को फ्रंट के कपड़े पे कर लिया है। अब हमें किस तरह से पेंट में शेप देना वो हम आपको बता देते हैं। अब चलिए दोस्तों आगे की मार्किंग किस तरह से की जाती है हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, राउंड स्केल लेना है। इस जो स्केल का राउंड है तो दोस्तों हल्का सा कम है, तो हम यहाँ पर ज़्यादा राउंड वाला स्केल ले लेते हैं। अगर हम ज़्यादा राउंड वाला स्केल लेंगे तो जो बच्चे की फिटिंग होगी पेंट की वो काफ़ी बढ़िया होगी। तो हम यहाँ पर ज़्यादा फिटिंग में पेंट कटिंग करके आपको बताएंगे। नॉर्मली आपने देखा होगा जो हम राउंड स्केल में मार्किंग करते हैं वो सिर्फ घुटने तक करते हैं। तो इस तरह से घुटने तक हम मार्किंग कर लेते हैं और नीचे जो मार्किंग करते हैं हम सीधे स्केल की मदद से मार्किंग करते थे। पर यहाँ पर क्या है दोस्तों, बच्चे की पेंट है तो यहाँ पर हम फिटिंग एक्स्ट्रा ले रहे हैं, तो यहाँ पर नीचे भी आप हल्का सा राउंड लेते हुए मार्किंग करें इस तरह से। ये देखिए हमने इस तरह से यहाँ पर नीचे तक मार्किंग जो की वो राउंड में की है, ताकि बच्चे की फिटिंग पेंट की बहुत ही अच्छी रहे। सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी मार्किंग करेंगे।
तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, जांग के लिए मार्किंग कर लेना, जो 20 इंच पे मार्किंग की थी। तो आपने देखा होगा जांग का मेजरमेंट दोस्तों 20 इंच था, जिसका हाफ करने पर आ जाएगा दोस्तों 10 इंच। तो इस तरह से आप यहाँ पर 10 इंच रख लें और जांग के लिए मार्किंग कर दें। इसके बाद पौने दो इंच अंदर आप एक मार्किंग और कर दें। चलिए अब हम वापस से स्केल लेंगे और जो 10 इंच पे हमने रफ मार्किंग की थी, इस तरह से आप स्केल को मिला लीजिए। आई थिंक दोस्तों अब आपको समझ में आएगा कि जो हम रफ मार्किंग करते हैं उसका किस तरह से हम इस्तेमाल करते हैं। तो आप यहाँ पर इस तरह से घुटने तक आप मार्किंग कर ले राउंड शेप में और फिर इस तरह से देखिए स्केल को रखिए। और जो मेन मार्किंग थी हमारी, जो सवा छः इंच पे हमने मार्किंग की थी बोरी के लिए, उस मार्किंग से मिलाते हुए आप यहाँ पर नीचे तक मार्किंग को कंप्लीट कर लें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारी पेंट का जो शेप दिया है हमने, कितना बेहतर दिया है। इसके बाद दोस्तों हम समझ लेते हैं हमें कमर की मार्किंग किस तरह से करना है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर कोर के पास से मार्किंग करते हैं और फिर कमर के लिए जो मार्किंग करेगा आप, कमर का मेजरमेंट था दोस्तों चौबीस इंच, जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा छः इंच और पौन इंच हम सिलाई मार्जिन लेते हैं। तो इस तरह से जब आप मार्किंग करेंगे तो पौने सात इंच पर आप मार्किंग करेंगे। दोस्तों अगर आप इस तरह से मार्किंग करते हैं और जब नीचे जो पौने दो इंच पर हमने जो मार्किंग की थी उससे मिलाएंगे तो आपका देखिए स्केल कितना टेढ़ा हो रहा है। ऐसा करने से आपकी फिटिंग अच्छी नहीं होगी। तो आप यहाँ पर इस मार्किंग को करीब आधा इंच और एक्स्ट्रा आगे बढ़ा लें। ज़्यादा नहीं करना दोस्तों, आप हल्का सा आप आधा इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लें इसको आगे। और अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो कमर की मार्किंग है जो हम पौने सात इंच पे करेंगे वो भी आपकी आगे हो जाएगी। अब ऐसा करने से दोस्तों ज़्यादा आपका स्केल तिरछा नहीं होगा और आप यहाँ पर मार्किंग कर लें, क्योंकि दोस्तों जो बच्चे की कमर है वो काफ़ी कम है। आप देखते हैं कोई बच्चा छोटा होता है और कोई बच्चा दुबला होता है, कोई बच्चा लंबा होता है, तो आपको उस हिसाब से यहाँ पर मेज़रमेंट में थोड़ा सा हल्का सा चेंज करते हुए कटिंग करना होती है। आप एक ही फॉर्मूले से आप हर बच्चे की कटिंग नहीं कर सकते, तो हम आपको बता रहे हैं कि आपको किस तरह से अगर आप फॉर्मूले में चेंज करें तो किस तरह से आपको करना है। तो देखिए यहाँ पर हम इस तरह से मार्किंग कर लेंगे फ्लाई अटैच करने के लिए। अब हमें हिप के लिए मार्किंग करना है। तो देखिए आप हल्का सा राउंड ले लीजिए इस तरह से और कमर की मार्किंग को मिलाते हुए आप यहाँ पर शेप दे दीजिए। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर शेप दे दिया है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर बेल्ट के लिए क्रॉस पॉकेट के लिए हल्का सा ऊपर से और फ्लाई के नीचे से हल्का सा आधा इंच डाउन करते हुए मार्किंग कर लिए, जिससे हमारी जो फ्लाई की लेंथ है वो कम हो जाएगी। अब हमें पॉकेट के लिए मार्किंग करना है। तो पॉकेट के लिए आपको किस तरह से मार्किंग करना, ऊपर से आपको दो इंच पे मार्किंग कर लेना है और नीचे से आपको करीब छः इंच पे मार्किंग कर लेना है। तो इस तरह से यहाँ पर आप मार्किंग कर लें। अब आपको क्या करना है दोस्तों, आप देख सकते हैं जांग के पास से पहले तो क्रॉस पॉकेट के लिए आप मार्किंग कर लें और जांग के पास से आप हल्का सा शेप देते हुए इस इस शेप को कंप्लीट कर ले। ये देखिए इतना शेप दे देंगे हम और फिर इसके हम आपको कटिंग करके बताएंगे। तो ऐसा करने के बाद दोस्तों आपकी जो फ्रंट की मार्किंग है कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से शेप दे दिया है। अब जो हमारी पेंट की मार्किंग है कंप्लीट हो गई है। चलिए अब हम इसी मार्किंग के अकॉर्डिंग आपको कटिंग करके बता देते हैं।
तो चलिए दोस्तों, जिस तरह से यहाँ पर हमने फ्रंट की मार्किंग की थी, सेम इसी तरीके से हम आपको फ्रंट की कटिंग करके बताने वाले हैं। कहीं से भी आपको कम ज़्यादा नहीं करना, जिस तरह से हमने मार्किंग की है सेम इस एज इट इज़ आपको उसी के ऊपर कटिंग करना है, कहीं से भी कम ज़्यादा नहीं करना है। दोस्तों, अगर आपको किसी टॉपिक को समझने में कोई प्रॉब्लम आई हो तो आप हमें कमेंट करें, डेफिनेटली हम आपकी कमेंट का रिप्लाई कर कर आपकी प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप ने अब तक देखा है कि यहाँ पर फ्रंट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। मोरी के पास से आप कटिंग करते टाइम हल्का सा करीब पाव इंच डाउन करते हुए मार्किंग करें और फिर मोरी की कटिंग करें। तो इस तरह से जो हमारी फ्रंट की कटिंग है कंप्लीट हो गई है। चलिए हम आपको समझा देते हैं कि और आपको क्या करना है, यहाँ पर फ्लाई के लिए और पॉकेट के लिए कट लगा लेना ताकि हमारे दोनों फ्रंट पे कट आपको दिख सके। इसके बाद हम समझने वाले बैक की कटिंग किस तरह से की जाती है। तो चलिए दोस्तों, फ्रंट की कटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद ये जो कपड़ा बचता है आप उसको इस तरह से टर्न करते हुए जमा लें। ये देखिए, ऐसा करने से क्या होगा दोस्तों, आपका जो कपड़े का चौड़ा हिस्सा है वो ऊपर आ जाएगा और आप यहाँ से आसानी से बैक की कटिंग कर पाएंगे। और आपके पास कटिंग होने के बाद इतना कपड़ा अवेलेबल होगा जिससे आप पेंट के कपड़े से ही यहाँ पर पॉकेट भी आसानी से बना पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आप यहाँ पर मार्किंग वाला फ्रंट ले लें और उसे बैक के कपड़े पर इस तरह से जमा लें। अब आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले तो आपको बैक के कपड़े को सवा एक इंच एक्स्ट्रा रखना ऊपर से। ये देखिए, इस तरह से आप सवा एक इंच ऊपर से रखिए एक्स्ट्रा बैक के कपड़े को, और साइड से जांघ के पास से आपको सवा दो इंच रखना है। दोस्तों, बड़े के लिए हम ढाई इंच रखते हैं, आप छोटे बच्चे की पेंट कटिंग कर रहे हैं तो इसलिए आपको सवा दो इंच ही कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। इसके बाद दोस्तों मार्किंग किस तरह से करना है, तो जो हमने फ्रंट पे मार्किंग की थी सेम आप मार्किंग बैक के कपड़े पर कर लें। ये जांघ की मार्किंग कर ली हमने, इसके बाद घुटने की मार्किंग और फिर मोरी की मार्किंग भी आप बैक के कपड़े पर कर लें। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपने देखा होगा आपने जांघ के पास से बैक के कपड़े को सवा दो इंच एक्स्ट्रा रखा है, ये देखिए। इसके बाद घुटने के पास से आपको पौने दो इंच रखना है एक्स्ट्रा कपड़े को, और मोरी के पास से आप डेढ़ इंच से एक सूत ज़्यादा, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर आप मोरी के पास से कपड़ा रख लें। अब जिस तरह से हमने फ्रंट में मार्किंग की थी ताकि घुटने तक की मार्किंग को हम राउंड शेप में कर लें, ये देखिए इस तरह से आप घुटने की मार्किंग को राउंड शेप में कर लें। इसके बाद नीचे की मार्किंग को हल्का सा कर्व कम करते हुए, मीन्स शेप कम करते हुए आप इस तरह से मार्किंग कर लें। सेम एज इट इज़ हमने जो फ्रंट में की थी उसी तरीके से मार्किंग कर रहे हैं, तो नीचे की मार्किंग तो दोस्तों हमारी कंप्लीट हो गई है। चलिए अब ऊपर की मार्किंग किस तरह से कर लेते हैं, तो पॉकेट के पास से आपको हल्का सा कपड़ा एक्स्ट्रा रखते हुए मार्किंग करना है। तो करीब हम पौन इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे, ये देखिए इस तरह से, और फिर राउंड शेप की मदद से इस तरह से मार्किंग कर लेंगे जिस तरह से हमने पॉकेट में मार्किंग की थी।
इसके बाद से जो हमने सवा एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है बैक के कपड़े को, उस तरह से आप इस तरह से शेप देना और शेप देते हुए इस पर एक मार्किंग कर ले। इसी मार्किंग पे हम यहाँ पर कमर के लिए मार्किंग करने वाले तो कमर का मेजरमेंट आप देख सकते हैं, फ्रंट पे चौबीस इंच लिखा है, जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा छः इंच और डेढ़ इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है। तो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए आप यहाँ पर कमर के लिए मार्किंग कर ले साढ़े सात इंच पे। इसके बाद दोस्तों हिप का मेजरमेंट था उनतीस इंच, जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा सवा सात इंच और एक इंच बढ़ा के आप सवा आठ इंच पे हिप के लिए मार्किंग कर लें। अब इन दोनों मार्किंगों को आप मिलाते हुए इस तरह से मार्किंग कर लें। अब दोस्तों आप इस इस तरह से शेप दें ताकि हम इसी शेप पे यहाँ पर सिलाई करते हुए हम सिलाई हमारी कंप्लीट करेंगे तो आप इसी तरह से शेप देना है और हल्का सा जब हम कटिंग करें तो मार्जिन लेते हुए हम कटिंग करते हैं तो ये देखिए हम यहाँ पर इस मार्किंग से कटिंग करने वाले हैं। तो हल्का सा मार्जिन लेते हुए हमने कटिंग कर लिए और यहाँ पर आप दो इंच एक्स्ट्रा ले लें ताकि अगर बच्चे की कमर बढ़ जाए तो हम इसे खोलकर कमर को भी बढ़ा सकें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमारी जो बैग की मार्किंग है वो कंप्लीट हो गई है। तो दोस्तों बैग की मार्किंग कंप्लीट हो जाने के बाद हम मार्किंग के हिसाब से ही बैग की कटिंग कर रहे हैं। कहीं से भी आपको कम ज़्यादा नहीं करना, जिस तरह से हमने मार्किंग की है उसी हिसाब से आपको यहाँ पर बैग की कटिंग भी करना है। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँच सके। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। अगर आपको किसी चीज़ को समझने में प्रॉब्लम आई हो तो आप हमें कमेंट करें, डेफिनेटली हम आपकी कमेंट का रिप्लाई कर कर आपकी प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।